जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय। जो बात मैं कहने जा रहा हूं उसके पहले मैं स्पष्टीकरण दे दूं। मेरा मकसद किसी राज्य की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। मैं मानता हूं कि भारतवर्ष एक अलग-अलग सभ्यता और संस्कृतियों का समूह है। हम एक संयुक्त परिवार हैं। पूरे भारतवर्ष में अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग धर्म हैं, अलग-अलग समुदाय हैं, अलग-अलग आदिवासी समूह हैं, अलग-अलग प्रकार की सभ्यता और संस्कृति है, मैं ये मानता हूं। और मैं भारतवर्ष के सभी राज्य, सभी परंपराओं और सभ्यताओं का सम्मान करता हूं। भारतवर्ष के 142 करोड़ लोग, चाहे वो किसी धर्म जाति के हों, मैं उनका सम्मान करता हूं, क्योंकि वो मेरे संयुक्त परिवार के सदस्य हैं। जो मैं कहा जा, कहने जा रहा हूं, मैं किसी राज्य की भावना को ठेस नहीं पहुंचाना चाह रहा। मैं गुजरात का बहुत सम्मान करता हूं। गुजरात के महात्मा गांधी मेरे आराध्य हैं, मेरे, मैं सबसे ज्यादा उनका सम्मान करता हूं और ये मानता हूं कि महात्मा गांधी विश्व के महानतम संत हैं और पूरा विश्व उनका सम्मान करता है। जबकि उनके खिलाफ Social Media में बड़ा दुष्प्रचार हुआ, उनके हत्या के कारण बताए गए, उनके हत्यारे को जस्टिफाई किया गया, उनको स्वतंत्रता संग्राम में योगदान न देने वाला बताया गया और बहुत सारी चीजें अनर्गल प्रलाप उनके खिलाफ Social Media में हुआ। इसके बावजूद मैं गुजरात के महात्मा गांधी को अपना आदर्श मानता हूं। तो जो मैं कहने जा रहा हूं किसी राज्य का अपमान नहीं है। खैर, मैं धीरे-धीरे देख रहा हूं जो एक प्रबल भावना थी हमारी पिछले 8-10 साल से कि पूरे भारतवर्ष के हर राज्य को, हर राज्य की अस्मिता को गुजरात के लोग कंट्रोल कर रहे हैं। गुजरात वासियों के लिए अलग नियम है और बाकी देशवासियों के लिए अलग नियम है। हमने नहीं सुना, जबकि सारे बड़े-बड़े पूंजीपति गुजरात के हैं, नहीं सुना कि वहां सीबीआई और ईडी और इनकम टैक्स की रेड होती है।
जबकि समुद्र से तटा हुआ उनका किनारा है और वहाँ पे बहुत सारी ड्रग्स पकड़ी जाती हैं, अक्सर पकड़ी जाती हैं। अरबों करोड़ों का खेल होता है बड़े बड़े पूंजीपति गुजरात के हैं, इसके इसके बावजूद नहीं सुनते कि गुजरात के अंदर बहुत ज़्यादा ईडी और सीबीआई की रेड हुई। हाँ बिहार में सुना है, कर्नाटका में सुना है, महाराष्ट्र में सुना है, उत्तर प्रदेश में सुना है, लेकिन गुजरात में नहीं सुना। हमने सुना है कि गुजरात के अंदर एक किरण भाई पटेल हुआ करते थे, जो जेड प्लस सिक्योरिटी लेके पूरे हिंदुस्तान के संवेदनशील क्षेत्रों में घूमे थे। वो कश्मीर के सीमावर्ती क्षेत्रों में भी घूमे थे। आर्मी के बड़े बड़े अधिकारियों से उनकी मीटिंग हुई थी, प्रशासनिक अधिकारियों से उनकी मीटिंग हुई थी और बिल्कुल सीमा के पास सटे हुए फाइव स्टार होटलों में वो रुके थे। और जेड प्लस सिक्योरिटी लेके, जबकि हिंदुस्तान भर में पचास साठ लोग ऐसे होंगे जिन्हें शायद जेड प्लस सिक्योरिटी मिली होगी। बड़े बड़े नेताओं को जेड प्लस सिक्योरिटी नहीं मिली है और किरण भाई पटेल को मिली थी और उसके बाद पता चला कि वो तो एक फ्रॉड आदमी था। आज तक ये नहीं पता चला कि उसको किसकी रिकमेंडेशन पे जेड प्लस सिक्योरिटी मिली या बिना रिकमेंडेशन की मिली तो उन्हें दोष मिलता या जिन्होंने रिकमेंड किया था उनको दोष मिलता, किसी को कोई दोष नहीं मिला और किरण भाई पटेल की स्टोरी गायब हो गई क्योंकि वो गुजरात के थे। आज के तारीख में राजनीतिक सत्ता दो हाथों में है, दोनों गुजरात के हैं। पूरे के पूरे देश की आर्थिक व्यवस्था दो लोगों के हाथ में है जो गुजरात के हैं। और राहुल गांधी संसद में बोल रहे हैं बजट पे और वो यही कह रहे हैं कि देश के हर वर्ग, हर समाज को चक्रव्यूह में घेर लिया गया है। सेना को अग्निवीर के चक्रव्यूह में घेरा गया है, युवाओं को पेपर लीक और उसके बाद कोर्ट से उस पर रोक, मतलब सरकारी नौकरी नहीं देनी, इस चक्रव्यूह में घेर दिया गया है। किसानों को इस प्रकार से चक्रव्यूह में घेर दिया गया है कि उन्हें दिल्ली आने की अनुमति नहीं है, संसद में घुसने की अनुमति नहीं है, पत्रकारों को संसद में घुसने की अनुमति नहीं है। पत्रकार भी अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पहले तो सब लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, एक वर्ग था जिसकी आवाज़ को दबाया गया था और गोदी मीडिया बनाया गया था, अब वो भी प्रोटेस्ट कर रहा है।
देश के हर वर्ग को अभिमन्यु की तरह चक्रव्यूह में घेर लिया गया। राहुल गांधी कह रहे हैं, ये छह लोगों ने घेरा है और ये सभी एक राज्य के हैं। गुजरात के एक व्यक्ति कर्नाटका जाते हैं और वहाँ पे गुजरात के अमूल दूध को थोपने की बात करते हैं। वहाँ की जो लोकल स्टेट मिल्क फेडरेशन है, जिससे वहाँ की जनता का भावनात्मक संबंध है, उसको रिप्लेस करने की बात करते हैं। ये ठीक है, हर स्टेट कॉम्पीट करे, सरवाइव करे, प्रतिस्पर्धा हो, एक पॉजिटिव प्रतिस्पर्धा हो और जो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट हो, लेकिन दूसरे देशों की अस्मिताओं को दबाकर एक स्टेट की अस्मिता को थोपना कर्नाटक वालों ने पसंद नहीं किया और उन्होंने कांग्रेस को अच्छी तरह से जिता दिया। बंगाल जब जाते हैं, वहाँ दीदी और दीदी कहकर बंगाल की सबसे बड़ी नेत्री आज की तारीख में ममता दीदी को का मज़ाक उड़ाते हैं और एक नारी का मज़ाक उड़ाते हैं, एक महिला का मज़ाक बनाते हैं और बड़े नाटकीय ढंग से बंगाली अस्मिता का उपहास करते हैं। और ये कौन करते हैं? एक स्टेट के लोग। कर्नाटका में जाके नंदिनी दूध की बात कौन करता है? एक स्टेट के लोग। और अपने स्टेट के मिल्क फेडरेशन को थोपने की बात कौन करता है? एक स्टेट के लोग। महाराष्ट्र में जाते हैं। महाराष्ट्र में एक बड़े नेता ने दो ढाई साल पहले एनसीपी के एक बहुत बड़े नेता, जिनके, जिनको उनके चाचा ने बनाया है, और एक बड़े नेता है अजीत पवार, उनको दो दिन पहले कहते हैं कि ये देश के भ्रष्टतम नेता हैं, बहत्तर हज़ार करोड़ का घपला इन्होंने किया हुआ है। और उसके बाद दो दिन के बाद उनको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना लेते हैं, अपने सरकार में शामिल कर लेते हैं, सारे उनके दोष और केसेस खत्म हो जाते हैं। अब तीन दिन पहले जाकर शरद पवार, जो महाराष्ट्र के आज की तारीख में टॉलेस्ट लीडर हैं, बल्कि महाराष्ट्र के क्या पूरे हिंदुस्तान के टॉलेस्ट लीडर हैं, उनके खिलाफ भी वही गुजरात के व्यक्ति जाके आरोप लगाते हैं कि अब अजीत पवार नहीं, अब शरद पवार महाराष्ट्र के और देश के सबसे भ्रष्ट नेता है। अरे ठीक है, आपके प्रदेश की अलग सभ्यता संस्कृति है, दूसरे प्रदेशों की अलग सभ्यता संस्कृति है। कुछ अंबेडकर को मानने वाले हैं, वो अंबेडकराइट जो उनकी व्यवस्था है उसका पालन करते हैं, जो पेरियार को मानने वाले हैं उनका अलग है। बंगाल वाले अगर काली की पूजा करते हैं, वो काली की पूजा करते हैं।
दक्षिण में लोग शैव हैं, वो ठीक है, शैव है, लेकिन शैव वैष्णव में कोई युद्ध नहीं है। लेकिन आप शरद पवार का मान मर्दन करते हैं, उन पे डिफेमेशन करते हैं। ये तो अच्छी बात है कि शरद पवार बयासी साल की उम्र के बावजूद एक लड़ाका नेता है, जिन्होंने इस लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के रथ को रोक दिया है, उद्धव ठाकरे के साथ और कांग्रेस के साथ मिलकर। और अजीत पवार एक सीट पे सिमट गए हैं केवल। उन शरद पवार पे जिनके प्रति श्रद्धा का भाव होना चाहिए, आप उनका डिफेमेशन कर रहे हैं। खैर, शरद पवार तो शरद पवार हैं। उन्होंने पलट के जवाब दिया कि जिनको सुप्रीम कोर्ट ने तड़ीपार घोषित किया हो, वो कृपा करके मुझे प्रवचन न दें।
सदस्यों ने यहाँ पर मुझे लिख लिख कर दिया है कि जो माननीय सदस्य सदस्य
कैसा तमाचा है? क्योंकि असली मुद्दा यह है कि आप एक ही प्रदेश के लोग अगर सारे अलग अलग प्रदेशों की सारी इंडस्ट्रीज़ को अपने स्टेट में ले जाएँगे, महाराष्ट्र के हीरा उद्योग को अपने यहाँ ले जाएँगे, वहाँ के बड़े बड़े कॉर्पोरेट ऑफिसेस को आप गुजरात के अंदर ले जाएँगे, दूसरे स्टेट में अगर कोई इंडस्ट्री से इंडस्ट्री लगाने की बात करेगा तो उसे धमकाएँगे।
मैं अपेक्षा
तो न तो ये लोकतंत्र और संविधान के सहमत है, न देश की एकता अखंडता के लिए उचित। अगर भारतीय जनता पार्टी अयोध्या का चुनाव हारी है और ईस्टर्न यूपी की ज्यादातर सीटों पे चुनाव हारी है और काशी का चुनाव भी हारते हारते जीती है, कैसे जीती है वो आपको भी पता है। उसका मुख्य कारण यह है, जो वहाँ की लोकल पॉपुलेशन है, उसका जीवन को जीने का जो साधन है, आप उस पे आक्रमण कर रहे हैं। आप उनकी दुकानें तोड़ रहे हैं, आप उनके मकान तोड़ रहे हैं, आप उनके शिवालय तोड़ रहे हैं, आप उनके मंदिर तोड़ रहे हैं। और उसके बाद अपनी स्टेट के लोगों को वहाँ पे होटल, रेस्टोरेंट, क्रूज और सारे व्यवसाय करने की अनुमति दे रहे हैं। अब वहाँ अयोध्या के अंदर बड़े बड़े पूंजीपति ज़मीन का वारा न्यारा करते हैं और गरीब लोगों को मुआवजा नहीं मिलता है। जो एयरपोर्ट के लिए अयोध्या के अंदर ज़मीन लेते हैं, उसमें वहाँ की लोकल पॉपुलेशन को मुआवजा नहीं मिलता है, लेकिन अरबपति अरबपति हो जाते हैं।
आज गुजरात के ही एक मंत्री हैं, श्रम मंत्री मांडविया साहब, वो कह रहे हैं हिंदुस्तान में नौकरी की कोई कमी नहीं। मतलब उसी प्रकार से जैसे एक स्वास्थ्य मंत्री ने कहा था कोविड पीरियड में कि हिंदुस्तान में ऑक्सीजन की कमी से कोई मौत ही नहीं हुई है। मतलब झूठ बोलने में क्या हम विश्व गुरु बन रहे हैं? हमारे बारे में विश्व क्या सोच रहा होगा?
Because my expectation was this budget would reach
अंडर एम्प्लॉयमेंट है क्योंकि शहरों में नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं, इसलिए यहाँ के लोग खेतों में जा रहे हैं और अगर दिन में एक घंटे भी काम कर लेते हैं उनको एम्प्लॉयड मान लेते हैं। पर कैपिटा इनकम गिरती जा रही है। जीडीपी की बात करते हैं कि विश्व की पांचवी अर्थव्यवस्था बन गए, तीसरी बन जाएँगे, जबकि देश की आबादी 140 करोड़ है और बाकी जिनसे तुलना करते हैं उनकी आबादी 20-25 करोड़ है। हंगर इंडेक्स में बुरी हालत होती जा रही है, मेल न्यूट्रिशन में बुरी हालत होती जा रही है। दिल्ली के अंदर कोचिंग इंस्टीट्यूट के जहाँ पार्किंग होनी चाहिए थी वहाँ पे लाइब्रेरी बना दिया तो तीन बच्चे अपनी जान दे देते हैं, बल्कि उनको हत्या उनकी कर दी जाती है, उनके सपनों की हत्या कर दी जाती है और कहते हैं हम विश्वगुरु हैं और संसद के अंदर झूठ बोलते हैं। ऑक्सीजन के बिना किसी की मौत नहीं हुई, नौकरी की देश के अंदर कोई कमी नहीं है और हिंदुस्तान के अंदर आईआईटी और आईआईएम के बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है।
small and medium businesses
जो भी नौकरियाँ हैं वो प्राइवेट सेक्टर की बड़ी-बड़ी कंपनियों में हैं और वो कॉन्ट्रैक्ट में लोगों को रख रहे हैं, परमानेंट नौकरी नहीं रख रहे हैं। छह महीने के लिए नौकरी रखते हैं कि एम्प्लॉयमेंट हो गया, उसके बाद नौकरी से निकाल देते हैं। रोज एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, रोज पुल गिर रहे हैं, रोज पेपर लीक हो रहे हैं। लीडर ऑपोजिशन को किसानों से नहीं मिलने देते, बाद में दबाव पड़ता है तो मिलने देते हैं। पत्रकारों को संसद में नहीं घुसने देते हैं। चक्रव्यूह में देश को घेर लिया है, देश के कमजोर वर्ग को चक्रव्यूह में घेर लिया है और सब कुछ बड़े-बड़े पूंजीपति जो एक राज्य के रहने वाले उनके हाथ में सौंप दिया है। आप महसूस कीजिएगा जो मैं कह रहा हूं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं। नमस्कार, धन्यवाद, जय संविधान।